नमस्ते मेरे प्यारे बच्चों, Anand classes में आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। बच्चों, आज की पाठशाला में हम कक्षा 8वीं विषय सामान्य विज्ञान। बच्चों, सामान्य विज्ञान में आज हम पाठ 1 सजीव सृष्टि एवं सूक्ष्म जीवों का वर्गीकरण। तो बच्चों, आज हम इस पाठ के स्वाध्याय करेंगे। ठीक है बच्चों, तो चलो देखते हैं स्वाध्याय में क्या-क्या प्रश्न है। हमारा सबसे पहला प्रश्न है बच्चों, जीवाणु, आदि जीवी, कवक, शैवाल आदि केंद्र की, दृश्य केंद्र की, सूक्ष्म जीव, इनका वर्गीकरण विटकर पद्धति से करो। उत्तर, जीवाणु जगत मोनेरा, आदिजीवी जगत प्रोटिस्टा, कवक जगत कवक, शैवाल। यदि शैवाल एक कोशिकी है तो जगत प्रोटिस्टा, यदि शैवाल बहुकोशिकी है तो जगत वनस्पति। आदि केंद्र की जगत मोनेरा, दृश्य केंद्र की जगत मोनेरा के अतिरिक्त अन्य कोई भी जगत सूक्ष्म जीव जगत मोनेरा अथवा प्रोटिस्टा। बच्चों, हमारा दूसरा प्रश्न है, सजीव आदि केंद्र की, दृश्य केंद्र की, बहुकोशिकी, एक कोशिकी, प्रोटिस्टा, प्राणी, वनस्पति, कवक की सहायता से पंच जगत वर्गीकरण पूरा करो। तो ज-, बच्चों देखो, सजीव, तो बच्चों सजीव के दो भाग हैं। पहले में आएगा आदि केंद्र की और जो दूसरा बॉक्स है उसमें आएगा दृश्य केंद्र की। अब जो बच्चों आदि केंद्र की है उसके नीचे देखो लिखा है एक कोशिका। अब जो दृश्य केंद्र की है इसके दो भाग है, एक कोशिका और बहुकोशिका। ठीक है, अब हम वापस से आ जाएंगे बच्चों आदि केंद्र की में। आंद्र-, आदि केंद्र की में जो एक कोशिका है ना, उसके नीचे आएगा मोनेरा, और जो आद-, दृश्य केंद्र की है उसमें जो एक कोशिका है बच्चों उसमें आएगा प्रोटिस्टा। और जो बहुकोशिका है उसके तीन भाग है बच्चों, पहले में आएगा कवक, दूसरे में वनस्पति और तीसरे में प्राणी। ठीक है बच्चों, अब हमारा अगला प्रश्न है बच्चों तीसरा, मेरा जोड़ीदार खोजो।
अ जो इसमें बच्चों हमें जोड़ियां मिलाना है। देखो, कवक, प्रोटोजोआ, विषाणु, शैवाल, जीवाणु। बच्चों मैंने सबका एकदम सही सही जोड़े मिलाओ लगाकर लिख दिया है, आप उसे देख लीजिए। ठीक है, अब चलो बच्चों हम आगे बढ़ते हैं। हमारा प्रश्न तीसरा है, दिए गए कथन सही या गलत लिखकर उनका स्पष्टीकरण लिखो। ठीक है बच्चों, तो बच्चों जो कथन सही है उसके सामने हम सही का निशान लगाएंगे, जो गलत है उसके नीचे हम गलत का निशान लगाएंगे। क्यों गलत है वो उसका स्पष्टीकरण हमें नीचे लिखना है। ठीक है बच्चों, तो मैं सभी का स्पष्टीकरण नीचे लिख रही हूँ, आप उसे देख लीजिए। पहला, लैक्टोबैसिलाई हानिकारक जीवाणु है। उत्तर असत्य। लैक्टोबैसिलाई उपयोगी जीवाणु है। इनका उपयोग दूध को दही में परिवर्तित करने के लिए किया जाता है। इसके अतिरिक्त इनका उपयोग विभिन्न प्रकार के दुग्ध उत्पादों उत्पादों को बनाने के लिए किया जाता है। दूसरा, कवकों की कोशिका भित्ति काइटिन से बनी होती है। उत्तर सत्य। वनस्पतियों की कोशिका भित्ति सेल्यूलोज से बनी होती है, जबकि कवकों की कोशिका भित्ति काइटिन नामक शर्करा से बनी होती है। कवकों की कोशिका भित्ति के भीतर अनेक केंद्रक विद्यमान होते हैं। तीसरा, अमीबा कूटपादों की सहायता से संचलन करता है। सत्य। स्पष्टीकरण, अमीबा एक आदिजीवी है। यह आदिजीवी कूटपादों का उपयोग संचलन के लिए करता है। चौथा, प्लाज्मोडियम के कारण आव होती है। उत्तर असत्य। प्लाज्मोडियम के कारण मलेरिया होता है, जबकि एंटीमीबा हिस्टोलिटिका के कारण आव होता है। पांचवा, टोमेटो विल्ट एक जीवाणु जन्य रोग है। उत्तर असत्य। स्पष्टीकरण, टमाटो विल्ट एक विषाणु जन्य रोग है। इस प्रकार के विषाणु केवल वनस्पतियों की कोशिकाओं को संक्रमित करते हैं। हमारा अगला प्रश्न पांचवा, उत्तर लिखो। अ, विटकर वर्गीकरण पद्धति के लाभ लिखो। उत्तर बच्चों, विटकर की वर्गीकरण पद्धति पूर्णतः वैज्ञानिक सिद्धांत पर आधारित है। दूसरा, आदि केंद्र की सजीवों को विभिन्न जगत में अलग स्थान दिया गया है। आदि केंद्र की सजीव दूसरे सजीव से भिन्न हैं, इसलिए उन्हें अलग स्थान देना न्याय संगत है। तीसरा, सभी एक कोशिकीय दृश्य केंद्र की सजीवों को एक साथ प्रोटिस्टा नामक जगत में रखा गया है। इससे युगलिना का स्थान निश्चित करने में सहायता मिली। चौथा, युगलिना में वनस्पतियों की भांति हरित लवक पाए जाते हैं, जबकि प्राणियों की भांति युगलिना के पास कशाभिका पाई जाती है। इस प्रकार पूर्व के वर्गीकरण पद्धति में ऐसी जाति के सजीवों के कारण कुछ विसंगतियां उत्पन्न हो रही थी। पूर्व काल में युगलिना को आदिजीवी संघ में रखा गया था। छठा, पांचवा, कवक मृतोपजीवी होते हैं, इसलिए कवकों को एक पृथक जगत में स्थान दिया गया है। छठा, पंच जगत वर्गीकरण पद्धति के अनुसार कोशिका संरचना की जटिलता, सजीवों के प्रकार अथवा जटिलता, पोषण का प्रकार, जीवन शैली, वंशावली संबंध, कोशिका का संगठन इत्यादि पर विचार किया गया है। अगला प्रश्न, कवकों का पोषण कैसे होता है? उत्तर, अधिकांश कवक मृतोपजीवी होते हैं। ये कवक मृत शरीर तथा विघटनशील कार्बनिक पदार्थों से आवश्यक पोषक पदार्थों का अवशोषण करते हैं। कवक वनस्पतियों तथा प्राणियों के मृत शरीर से कार्बनिक पदार्थों को ग्रहण करके अपना जीवन यापन करते हैं। इस प्रक्रिया में कवक कार्बनिक पदार्थों का पूर्णतः विघटन करते हैं। अगला प्रश्न, विषाणुओं की विशेषताएं लिखो। उत्तर, विषाणु अत्यंत सूक्ष्म होते हैं। इनका औसतन आकार लगभग 10 एन एम से 100 एन एम के मध्य होता है। विषाणु को सामान्यतः सजीव नहीं माना जाता है। वे जैविक तथा अजैविक घटक सीमा रेखा पर स्थित सजीव है। विषाणु जीवाणु की अपेक्षा 10 से 100 गुना छोटे सूक्ष्म जीव हैं। विषाणुओं को केवल इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी द्वारा ही देखा जा सकता है। दूसरा, यद्यपि इन्हें सजीव नहीं माना जाता है, परंतु विषाणु स्वयं अपनी प्रतिकृति निर्मित कर सकते हैं। तीसरा, इनका अस्तित्व अति सूक्ष्म जीवित कण के रूप में होता है। विषाणु डीएनए अथवा आरएनए के लंबे अणु होते हैं, जबकि प्रोटो, प्रोटीन प्राथीन के आवरण से ढका होता है। चौथा, विषाणुओं का जीवन यापन केवल जीवित वनस्पति कोशिका अथवा प्राणी कोशिका के भीतर संभव है। जब विषाणु पोषक कोशिकाओं को संक्रमित करते हैं, तब वे पोषक कोशिकाओं की यंत्रावली की सहायता से स्वयं के लिए प्रोटीन उत्पन्न करते हैं। ये प्रोटीन संक्रमण करने वाले विषाणुओं की कई प्रतिकृति निर्मित करते हैं। पांचवा, ये संक्रमणकारी विषाणु पोषक कोशिका को नष्ट करते हैं तथा इसके पश्चात विषाणुओं की प्रतिकृतियां मुक्त हो जाती है। ये सभी विषाणुओं की मुक्त प्रतिकृतियां पोषक की अन्य जुड़ी हुई कोशिकाओं को संक्रमित करती है। छठा, अधिकांश विषाणु विभिन्न रोगों के वाहक अथवा रोगाणु होते हैं। ये विषाणु वनस्पतियों तथा प्राणियों में रोग उत्पन्न करते हैं। हमारा अगला सवाल, मोनेरा जगत में कौन-कौन से सजीव का समावेश होता है? उत्तर, पहला, मोनेरा जगत में संबंधित सभी सजीव एक कोशिकाएं होती हैं। दूसरा, मोनेरा जगत से संबंधित सभी सजीव स्वयंपोषी अथवा परपोषी होते हैं। तीसरा, इस जगत के सभी सजीव आदि केंद्रकी होते हैं। इनमें सुविकसित केंद्रक नहीं पाया जाता है। इन सजीवों में केंद्रक आवरण तथा कोशिका अंगक नहीं पाए जाते हैं। अगला प्रश्न बच्चों, पहचानो तो मैं कौन हूँ? आपको पहचानना है कि ये क्या है। पहला प्रश्न, मुझ में केंद्रक या परसकलायुक्त कोशिका अंगक नहीं होते। उत्तर, मोनेरा जगत से संबंधित सूक्ष्म जीव। दूसरा प्रश्न, मुझ में केंद्रक परसकलायुक्त कोशिका अंगक होते हैं। उत्तर, प्रोटिस्टा जगत से संबंधित आदि जीव। मैं आदि केंद्र की सजीवों में कोई सजीव आदिजीवी हूँ। तीसरा, मैं सड़े गले कार्बनिक पदार्थों पर जीवन यापन करता हूँ। उत्तर, कवक। चौथा, मेरा प्रजनन सामान्यतः द्विविभाजन पद्धति से होता है। उत्तर, जीवाणु तथा कुछ आदिजीवी। पांचवा, मैं अपने समान प्रतिकृति का निर्माण करता हूँ। उत्तर, विषाणु।
अगला प्रश्न, मेरा शरीर अंगहीन है और मेरा रंग हरा है। इसका उत्तर आएगा शैवाल। अब अगला प्रश्न है बच्चों सातवां, सही आकृतियां बनाकर नामांकित करो। तो बच्चों मैं आकृतियां बनाकर आपको दे रही हूँ, उनके नाम भी लिख रही हूँ, आप उसे देख लीजिए। ठीक है, चलो सबसे पहला क्या है? जीवाणुओं के विभिन्न आकार। तो बच्चों ये जीवाणु का चित्र है, आप लोगों को दिखाई दे रहा है? ये किसका चित्र है? जीवाणु का चित्र है। जीवाणु के बच्चों अलग-अलग आकार है। बच्चों हमारा सबसे आखिरी सवाल आठवां, आकार के अनुसार दिए गए नामों को आरोही क्रम में लिखो। जीवाणु, कवक, विषाणु, शैवाल। उत्तर, सबसे पहले बच्चों विषाणु, फिर जीवाणु, फिर कवक, फिर शैवाल। तो बच्चों मैंने आप लोगों को पूरा स्वाध्याय करा दिया है। आशा करती हूँ कि आप लोगों को इससे काफ़ी मदद मिलेगी। ठीक है बच्चों। बच्चों अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि मेरी पाठशाला का लाभ सभी बच्चे ले सके। ठीक है बच्चों, अगली पाठशाला में हम पाठ दो की स्वाध्याय करेंगे। ठीक है बच्चों, तो अब मैं आपसे विदा लेती हूँ। अगले पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय बच्चों।